नमस्कार, स्वागत है आपका News Launcher पर। मैं हूं नीलू व्यास। एक खबर के बारे में जो कल शाम से काफी चर्चा में है और वो है कि चुनाव आयुक्त अरुण गोयल ने क्यों इस्तीफा दिया, आखिर उनकी क्या मजबूरी थी, मजबूरी थी या फिर उन पर दबाव था। और इसको लेकर बहुत सारे लोग अटकलें लगा रहे हैं कि आखिर वो क्या कारण हो सकता है जिसकी वजह से चुनाव आयुक्त अरुण गोयल को रिजाइन करना पड़ा। कारण कुछ भी हो, लेकिन चुनाव आयोग की जो हालत है वो इस समय क्या हो गई है। चुनाव आयोग के ऊपर तमाम तरीके के आरोप हैं। विपक्षी दलों ने, जैसे जयराम रमेश ने लंबा चौड़ा एक ट्वीट किया है, उन्होंने लिखा है कि हम लोग इतने दिन से समय मांग रहे थे कि वीवीपैट्स को लेकर कोई बातचीत हो जाए, कोई संवाद हो जाए, कोई सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। और फिर एकदम से ये खबर आती है कि चुनाव आयोग ने इस्तीफा दे दिया है। चुनाव आयोग का स्वास्थ्य क्या है? सबसे अच्छा दौर जो चुनाव आयोग का अभी तक भारत के इतिहास में माना जाता है वो दौर था टीएन सेशन का। और टीएन सेशन एक ऐसे चुनाव आयुक्त, मुख्य चुनाव आयुक्त थे जो किसी की भी नहीं सुनते थे और जो लोकतंत्र के लिए ठीक होता था उसी दिशा में वो काम करते थे। लेकिन टीएन सेशन के लॉयर Sanjay Hegde वो आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं और उनसे हम बातचीत करेंगे कि आखिर ये चुनाव आयोग को क्या हो गया है और इसके अलावा बाकी जो बाकी जो जुड़े हुए सवाल हैं, चाहे वो कानूनी सवाल हो या फिर पॉलिटिकल सवाल हो, उनसे उन पर भी हम बातचीत करेंगे। Sanjay Hegde जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और सर, आपने टीएन सेशन को भी बहुत क्लोजली देखा था, आप खुद उनके लॉयर थे, मुझे आपने बताया। आज जब आप उस समय का दौर देखते हैं और जो आज का आप दौर देख रहे हैं चुनाव आयोग का, उसमें क्या फर्क महसूस हो रहा है आपको?
देखिए, उनके ज़माने में ऐसा कभी कोई नहीं कह सकते थे कि election commission सरकार के दबाव से पे काम कर रहा है। आजकल कई लोग ये भी मानते हैं कि ये election commission एक सरकारी डिपार्टमेंट के अलावा और कुछ है नहीं। जो independence of of the election commission और जो प्योरिटी ऑफ इलेक्शंस जैसे उन्होंने मेंटेन किया था, शायद ही कोई किसी और election commissioner कर पाए। हाँ हाँ, लिंगदोह साहब थे, कृष्णमूर्ति साहब थे, कुरैशी साहब थे, बहुत सारे लोगों ने अपने अपने तरीके से कोशिश सब की है, पर टीएन सेशन वैसे एक यूनिक किस्म के election commissioner थे और कुछ हद तक, कुछ समय तक वो सोल election commissioner भी रहे। और जब वो सोल election commissioner थे तब पटना पटना लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी से, जहां उस टाइम के sitting prime minister I के गुजराल साहब कंटेस्ट कर रहे थे, वहां कुछ गड़बड़ हुई थी, तो उनका भी इलेक्ट वहां का वहां का इलेक्शन उन्होंने स्थगित कर दिया था। तो उन, उन उनके काम में और आजकल आज जो काम चल रहा है उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है।
जिस तरीके से अरुण गोयल ने इस्तीफा दिया है सर, आपको क्या लगता है, क्या ये बहुत एविडेंट नहीं है कि वो किसी न किसी दबाव में थे, या फिर जो दूसरी चीज जिसके बारे में लोग बात कर रहे हैं, this is just kite flying, कि हो सकता है कि उनको कोई और बड़ा पद की वो कामना कर रहे हों और उसको मोदी जी उनके अरमान हो सकता है कि वो पूरे करने के लिए तैयार हो गए हो। इस सबको लेकर भी बातचीत हो रही है। और क्योंकि ये बातचीत इसलिए भी है क्योंकि वो चीफ election commissioner शायद बन जाते, क्योंकि उनका जो जो उनकी पोजीशनिंग थी वो उस हिसाब से 2027 में वो चीफ election commissioner बनते। तो एक इतना अल्योरिंग एक पोजीशन छोड़कर अचानक से इस्तीफा देना, ये जानते हुए कि सुप्रीम कोर्ट ने जब उनका अपॉइंटमेंट election commissioner के तौर पर हुआ था तो सुप्रीम कोर्ट ने भी उस पर सवाल खड़े किए थे।
देखिए, क्या वजह है हम नहीं जानते हैं, तो स्पेकुलेट करना भी सही नहीं है। हम तो सिर्फ पॉसिबिलिटीज देख सकते हैं। ऐसे गोयल साहब आईएएस में थे जब उन्होंने रिजाइन करके फिर ए, उनकी उनकी रेजिग्नेशन एक दिन में ही प्रोसेस हो गई थी और उसके बाद वो उन्हें election commissioner नियुक्त किया गया था। और जैसे आपने बताया अपने दर्शक आपके दर्शकों को कि वो ट्वेंटी सेवन में चीफ election commissioner भी बन जाते अगर वो कंटिन्यू कर लेते। तो मैं ये नहीं मानता हूँ कि ऐसे व्यक्ति को कोई और पद रास आएगा। तो शायद पद के लिए नहीं छोड़े होंगे, पर ज़रूर किसी न किसी मुद्दे पर का, काफ़ी कुछ चर्चा हुआ होगा और उन्होंने शायद समझा कि बेहतर है कि वो पद छोड़ दे। आपको ये भी ध्यान होगा कि जब डीमोनेटाइजेशन आया उससे पहले तो रघुराम राजन इनको एक्सटेंशन नहीं मिला था और ये उस वक्त के जो आरबीआई गवर्नर थे उन पे उन पर भी काफी कुछ दबाव सब था। तो गवर्नमेंट की क्या रणनीति है वो अलग चीज हो सकता है, पर ये हम मानकर चल सकते हैं कि शायद गोयल साहब जो गवर्नमेंट के ही चुनिंदा अफसर थे जिसको अपॉइंट किया गया था, वो वो भी किसी चीज से असहमत थे। अब क्या, क्या वो chief election commissioner Rajiv Kumar के किसी प्रस्ताव से असहमत थे या गवर्नमेंट के किसी प्रस्ताव से असहमत थे, वो हम हम तो सिर्फ अभी स्पेकुलेट कर सकते हैं।
लेकिन सर जैसे अशोक लवासा भी election commissioner थे, उनके साथ क्या कुछ हुआ वो बाद में चीजें पब्लिक डोमेन में आई। जो ब्यूरोक्रेट हैं, retired bureaucrat E S Sarma, उन्होंने ट्वीट भी किया है, उन्होंने कहा है कि राष्ट्रपति को इसमें जांच करनी चाहिए कि आखिर क्या वजह थी अरुण गोयल को इस्तीफा देने की। कि क्या आपको लगता है कि राष्ट्रपति इस केस में सुपरसीड सब कुछ करके और इस तरीके की एक जांच का आदेश दे सकती हैं या पता कर सकती हैं, क्योंकि वो रेजिग्नेशन अल्टीमेटली प्रेसिडेंट को दिया है और प्रेसिडेंट ने अप्रूव किया है?
देखिए, रेजिग्नेशन एक्सेप्ट होने के बाद किसी को भी क्या ए, क्या पड़ी है कि क्यों दे रहे हो। और वैसे जो राष्ट्रपति का कार्य है वो कुछ भी ऐसे नहीं कर, करती है या कर सकती है जिस पर उन्हें कैबिनेट एडवाइज ना हो। कैबिनेट के परमिशन के अलावा वो कुछ नहीं कर सकते हैं। वो सेरेमोनियल हेड ऑफ स्टेट है। जैसे आप ए, हम सब जानते हैं कि मिलिट्री के भी हेड, हेड तो राष्ट्रपति ही हो, होती है होती है या होता है, पर वो तो नहीं कहते हैं ना कि भाई यहाँ टैंक चलाओ या या वहाँ गोली चलाओ। वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल फिगर हेड है और राष्ट्रपति का मैं, मैं कोई रोल देखता नहीं हूँ इस संदर्भ में।
लेकिन आपको लगता है कि अगर दो पद खाली हैं चुनाव आयुक्त के, एक जब अरुण पांडे जी रिटायर हुए थे और उसके बाद अनूप पांडे, सॉरी अनूप पांडे रिटायर हुए और अब अरुण गोयल ने इस्तीफा दे दिया है, तो जो दो इलेक्शन कमिश्नर्स की जो पदें खाली हैं वो कब भरी जाएंगी, उनकी नियुक्ति कब होगी, ये तो पता नहीं है। लेकिन अब क्योंकि तीन या चार दिन में चुनाव का नोटिफिकेशन जारी करना है, इलेक्शन डेट्स अनाउंस होंगी, तो क्या chief election commissioner अकेले इस चीज को कर सकते हैं? और अगर वो करते हैं तो क्या वो गलत होगा, इलीगल होगा?
देखिए, election commission संविधान के तहत तीन सौ चौरासी आर्टिकल के तहत एक मेंबर का भी हो सकता है या एक से ज्यादा जितने प्रेसिडेंट अपॉइंट करे। तो आ, बहुत समय तक सिर्फ वन मेंबर कमीशन था और राजीव गांधी के वक्त, राजीव गांधी के टर्म के एंड में 88 या 89 में पेरी शास्त्री साहब करके election commissioner थे, तभी दो लोगों को एस एस गिल और धनोआ को अपॉइंट किया था राजीव गांधी साहब ने। फिर जब वीपी सिंह साहब आए तो वो अपॉइंटमेंट्स रद्द हुए थे और उस उनके रद्द करने को भी सुप्रीम कोर्ट ने अपहोल्ड किया था। तो ये इसके इसके तहत हम ये कह सकते हैं कि एक वन मैन कमीशन भी हो सकता है। फिर बाद में शेषन साहब जब अपॉइंट हुए थे और उन उन उनकी जो कार्य की प्रक्रिया पर सरकार को आपत्ति थी तो तब सरकार ने दो और लोगों को एम एस गिल और जीवीजी कृष्णमूर्ति को अपॉइंट किया था और तब से थ्री मैन कमीशन चला आ रहा है।
हम्म।
अब थ्री मैन कमीशन से वापस वन मैन कमीशन भी अगर हो जाए तो उसमें संवैधानिक कोई बाधा नहीं है। पर
यानी कि आप ये कह रहे हैं कि कोई कानूनी दांव-पेच नहीं है। अब अगर मोदी जी चाहें तो ये जो थ्री मेंबर कमीशन है उसको आराम से सिंगल मेंबर कमीशन के तौर पर आगे बढ़ा सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
बट तो इसमें कोई कानून में कोई अमेंडमेंट या पार्लियामेंट से कोई अप्रूवल कुछ कुछ भी इस तरीके का नहीं है, आप कह रहे हैं?
नहीं, अभी अभी फ़िलहाल जो नया कानून आया है election commission अपॉइंटमेंट एक्ट, उसमें भी जहाँ तक मैं मे, मेरे ध्यान में जैस, जैसा है वहाँ वहाँ भी तो कोई लिमिटेशन है नहीं कि तीन होने चाहिए, पाँच होने चाहिए या कुछ।
हम्म।
जो भी जो भी अपॉइंट होता है उसके अपॉइंटमेंट का प्रोसीजर दिया गया है और आर्टिकल 324 तो अमेंड हुआ नहीं है। आर्टिकल 324 बहुत क्लियरली ये कहता है कि shall the election commission shall consist of the chief election commissioner and such number of other election commissioners, if any, as the president may from time to time appoint, from time to time fix.
हम्म। हम्म। hmm. Right. तो क्या हम ये भी मान सकते हैं, अब ऐसे पचास अटकलें लग रही हैं, तो क्या ये भी एक अटकल हो सकती है कि प्रधानमंत्री ने मन बना लिया है कि थ्री मेंबर कमीशन की जगह अब वो केवल और केवल मुख्य चुनाव आयुक्त ही चुनाव आयोग को चलाएँगे? चुनाव आयोग is going to be a one one man body now.
देखिए, अभी अभी तो रेजिग्नेशन आया है और हमें कारण पता नहीं है और ऐसा भी कोई बाहर नहीं आया कि सरकार ने गोयल साहब को कहा कि आप अपना त्याग पत्र दें। कुछ तो हुआ है जिसके कारण उन्होंने त्याग पत्र दिया है। तो हम ये मान के नहीं चल सकते हैं कि सरकार चाहती है कि वन मेंबर कमीशन हो। और वैसे तो आज संडे है, एक दो दिन में तो पता लगेगा, पर ये ऑप्शन अवेलेबल है सरकार को।
Hmm. ऑप्शन अवेलेबल है। बट मिस्टर हेगड़े, अगर मिस्टर अरुण गोयल ने इतनी हिम्मत दिखाई, ये जानते हुए कि he was almost like a favourite of Modi government, और इसलिए अगर हम ये प्रिज्यूम करके चल रहे हैं कि इसलिए वो वॉलंटरी रिटायरमेंट के तुरंत बाद उनको अगर लाकर चुनाव आयुक्त बनाया गया, तो अगर एक ऐसा व्यक्ति आज इस्तीफा दे रहा है तो इसके मायने क्या हैं कि क्या जिस हद तक मोदी जी चाहते थे या जिस हद तक बीजेपी उनको चाहती थी कि वो कॉम्प्रोमाइज करे या ना करे, I really don't know how to put it, लेकिन उस लक्ष्मण रेखा को शायद अरुण गोयल लांघना नहीं चाह रहे थे। uh, क्या हम इससे ये समझ सकते हैं? He didn't want to go that far, I believe.
मैं तो Arun नहीं नहीं मैं मैं तो अरुण गोयल नहीं हूं ना। तो क्या है तो फ़िलहाल तो ये अभी से, सिर्फ़ स्पेकुलेशन है है और हम सिर्फ़ पॉसिबिलिटीज एलिमिनेट कर सकते हैं।
<laughs> Hmm. Hmm.
तो तो जब हम पॉसिबिलिटीज एलिमिनेट करते हैं तो तो एक तो साफ़ है कि उनको रेजिग्नेशन देने के लिए किसी ने कहा नहीं, उन्होंने खुद दिया।
Hmm.
अब क्या वो चीफ इलेक्शन सिर्फ़ chief election commissioner से तंग आ गए थे या election commission के वर्किंग में कोई सुझाव आया था जो जिसको वो मानने के लिए तैयार नहीं थे, वो अभी आगे देखना है। तो जैसे जैसे लवासा साहब काफी ए, ए, काफी देर उन्होंने डिसेंट नोट सब दिए थे फाइल्स पे कि ज, ज, और, और two is to one in election commission अपना काम आगे कर रही थी, और फिर बाद में जब कुछ और सब घटनाएँ हुए तो तो लवासा साहब ने रेजिग्नेशन दिया, और बाद में ही तो हमें पता लगा ना कि भाई कि, कि किसी को कुछ इनकम टैक्स नोटिस गया था, किसी को कुछ और हुआ था, तो ये और और फिर ये एशियन डेवलपमेंट बैंक में कोई जॉब मिल गया था तो वहाँ चले गए।
हम्म। हम्म।
अब देखते हैं आगे आगे होता है क्या।
नहीं, लेकिन आपको नहीं लगता कि अ, क्योंकि इलेक्शन अ, बिल्कुल सिर पर है और अ, सरकार को इसमें किसी तरीके का एक्सप्लेनेशन देना चाहिए, या फिर अगर उन्होंने इतनी हिम्मत की है तो वो लोगों तक पहुंचाएँ इस बात को या प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताएँ।
जी।
अगर जजेस प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं सुप्रीम कोर्ट के, तो फिर election commissioner को किसने रोका है, and specially the person who has resigned now.
जी। जी बिल्कुल बिल्कुल। और ये स्पेक, स्पेकुलेशन क्रेडिबिलिटी के लिए अच्छा नहीं है। अगर कोई कारण, ठोस कारण है तो पब्लिक को जितनी जल्दी बताया जाए उतना ही अच्छा है, तो ये सारे स्पेकुलेशन सब बंद हो जाएँगे। और क्योंकि आ, क्योंकि हाँ जी पूछिए।
तो आप खुद ये मानते हैं कि जी आप नहीं, मैं ये पूछ रही थी कि आप, आपका, आप ये मानते हैं कि mister Arun Goel should come forward और उनको लोगों को ये बात एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए बतानी चाहिए?
जी बिल्कुल, गोयल साहब खुद आ जाए या जो गोयल साहब सरकार के किसी रिप्रेजेंटेटिव के साथ भी आ जाए, कोई आपत्ति नहीं है, पर कुछ ऑफिशियल स्टेटमेंट हो जाना चाहिए जो सब सभी चीजों को एक्सप्लेन करता है, क्योंकि हर इंस्टीट्यूशन को अपनी क्रेडिबिलिटी जो है वो बहुत ही अहम होता है और free and fair elections administered free and fairly by an independent commission, वो हमारे डेमोक्रेसी का एक धरोहर है। तो उधर अगर कुछ मामले में कुछ गड़बड़ भी हुआ है या कोई मिसअंडरस्टैंडिंग भी हुआ है, फिर भी इन सब चीजों को रिकॉर्ड करके पब्लिक में कहना जरूरी ही है, वरना पब्लिक ये समझ सकती, शायद अपने ही अंदाजा लगा सकती है कि भाई सरकार को ये पसंद नहीं थे उसीलिए उन्हें हटाया गया या कुछ। तो ये ये सिस्टम और इंस्टीट्यूशन के लिए अच्छा नहीं है।
एक चीज और पूछूँगी मिस्टर हेगड़े कि बार-बार ये बात आती है कि अगर चुनाव की तारीखें घोषित होनी है तो नॉर्मली अभी तक जो ट्रेंड रहा है जब से तीन इलेक्शन कमिश्नर्स रहे हैं कि हमेशा तीन चुनाव आयोग साथ में बैठकर और चुनाव के डेट्स की घोषणा करते हैं। अब अगर नियुक्ति नहीं होती है और जो कि प्रोबेबिलिटी दिख रही है क्योंकि अनूप पांडे के रिटायर होने के बाद भी देखिए कोई नियुक्ति हुई नहीं है, अब इन्होंने भी इस्तीफा दे दिया है, इसके बाद क्या होगा ये पता नहीं है। लेकिन अगर अकेले राजीव कुमार अगर चुनाव की तारीखों को घोषित करते हैं तो कहीं ऐसा तो सवाल खड़ा नहीं हो जाएगा कानूनी तौर पर कि देखिए चुनाव आयोग का कोरम पूरा नहीं है और ये चुनाव की जो तारीखें हैं वो इलीगल है। कई लोग इस बात को लेकर भी चर्चा कर रहे हैं। तो क्या वो तारीखें जो घोषित की जाएँगी और केवल राजीव कुमार द्वारा, तो वो क्या एक इलीगल चुनाव की घोषणा होगी?
जी नहीं, जैसे मैंने बताया 324 बिल्कुल साफ है, जो कहता है chief election commissioner and other election commissioners if any, तो और कोई मिनिमम कोरम कहीं प्रिस्क्राइब्ड है नहीं।
तो मैंडेटरी नहीं है कि दोनों का प्रेजेंस जरूरी है।
तो मैंडेटरी नहीं, मैंडेटरी है नहीं, पर खुदा न खास्ता अगर राजीव कुमार साहब भी किसी कारणवश ना हो तो फिर बहुत बड़ा प्रॉब्लम होगा। तो बेहतर यही है कि जितने जल्दी ये दूसरों की नियुक्ति हो हो सके, हो जाना चाहिए।
But Mister Hegde, is it almost like a constitutional crisis? अगर चुनाव आयोग का एक ही सीईसी है, नियुक्तियाँ नहीं हुई हैं, क्या ये एक संवैधानिक संकट के रूप में भी आप इसे देखते हैं?
नहीं, अभी तक तो क्राइसिस आया नहीं है।
हम्म।
यानी उन्नीस सौ बावन के चुनाव से उन्नीस सौ पचासी चौरासी के चुनाव तक सिंगल मेंबर कमीशन ने चलाया है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस थोड़ी कह सकते हैं।
हम्म।
हाँ, एक हिकअप कह सकते हैं, एक हिचकी हुई हुई होगी। अब देखते हैं कैसा सर होता है।
बट आपको क्या लगता है ये एक सेटबैक है या एक टर्निंग पॉइंट है? आप इसे कैसे देखेंगे?
नहीं, जब कारण जब कारण बाहर निकलेगा तभी तो कह सकते हैं ना कि सेटबैक है या किसी ठोस मुद्दे के कारण गोयल साहब ने रिजाइन किया है।
इस मोमेंट को?
जब तक कारण हमें पता नहीं है तो ये, ये अगर सिर्फ ये पर्सनल व्यक्तिगत झगड़ा है या क्लैश ऑफ पर्सनालिटीज है तो तो हमें सेट हम सेटबैक कैसे कह सकते हैं?
नहीं, लेकिन जैसे कपिल सिब्बल ने भी ट्वीट किया कि देखिए अब ये जो election commission है it will be packed with the yes men. क्या उस दिशा में भी एक तरीके से बढ़ता हुआ कदम आप इसे देख रहे हैं? क्योंकि ठीक है, अब जिस, जिसको सरकार चाहेगी उसको बनाएगी, जब चाहेगी तब बनाएगी। So now election commission will become almost like a yes man body as we see in other institutions.
देख हाँ देखिए, वही ना, किसी किसी इंस्टीट्यूशन को खोखला कैसे बनाया जा सकता है? जब खोखले आदमी और औरत को वहां अपॉइंट कर ले, तो जब तक सही अपॉइंटमेंट्स पर ठीक निगरानी हो और अच्छे लोग ही अपॉइंट होते हैं, तब ये यस मैन और यस वुमन का सवाल आता नहीं है। पर हाँ, शेषन साहब के अपॉइंटमेंट के बारे में भी कोई कई लोगों ने कह दिया था नहीं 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 favourite of the Rajiv Gandhi government ये वो वगैरह, पर जब वो काम करने लगे तो अपने ढंग से करने लगे। वो वो एक लॉ में एक कहावत है that the robes of office change the man within. उसी उम्मीद पर बहुत कुछ कायम होता है।
चलिए अब देखना होगा कि आगे क्या कुछ होता है। और जो आपने कहा कि अरुण गोयल को जल्द से जल्द प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये बताना चाहिए, so he should learn from what happened in Supreme Court. Supreme Court के जजेस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, वो भी एक अनप्रेसिडेंटेड प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। तो सब उम्मीद इसी बात को कर रहे हैं कि भाई स्पेकुलेशंस, ये जो अटकलबाजी हो रही है, इसको बंद किया जाए और कहीं ना कहीं एक स्पष्टता आए कि आखिर अरुण गोयल ने क्यों इस्तीफा दिया चुनाव आयोग से। Thank you so much Mister Hegde for joining. Thank you very much.
Thank you.